क्या आप इन मोहतरमा को जानते हैं? जी हाँ, ज़रूर जानते हैं, भिंडी लेडी फिंगर। तो क्या कभी आपने इसका पुलाव खाया? भिंडी का पुलाव नहीं खाया? भिंडी के पकौड़े नहीं खाए? भिंडी का परांठा तो खाया होगा, नहीं खाया? भिंडी का रायता, क्या बात करें, नहीं खाया? तो चलिए मैं आपको खिलाता हूँ भिंडी का रायता। क्या चाहिए इसके लिए? भिंडी, दही, नमक, काला नमक, लाल मिर्च, चाट मसाला और भुना हुआ jeera powder और तलने के लिए तेल। भिंडी का रायता तैयार। करना क्या है, भिंडी को साफ कर लें, पोंछ लें, धोने के बाद में अच्छी तरह से सुखा लें और उसके बाद इसे पतला पतला काटना है हमने, इस तरह से लंबा लंबा काटना है। और यही खासियत है इस रायते की, आपने इसे अगर पतला पतला नहीं काटा तो मज़ा नहीं आएगा। तो पतला पतला और थोड़ा सा छुरी को इस तरह से डायगोनल रखकर फिर काटें। कोई भी रायता हो उसके लिए दही एकदम बढ़िया जमानी चाहिए। खैर दही जमाना कौन सा मुश्किल काम है, मिट्टी के बर्तन में बहुत अच्छी जमती है। आप दूध को गुनगुना गर्म कर लें और उसमें दही का जो जामन है वो लगाएं। करीब अगर 1 लीटर दूध है तो 1.5 छोटा चम्मच दही आपको लगेगी, दही का जामन, और उसे आप अच्छी तरह से मिला लें। अब उसे कौन से टेम्परेचर पर रखना है? करीब 45 डिग्री सेल्सियस पर अच्छी जमती है दही। तो भिंडी को हम डीप फ्राई कर लेते हैं। अब ये जो भिंडी है वो हमने डीप फ्राई कर ली है, थोड़ा सा और क्रिस्प करता हूँ। भिंडी तैयार। और ये जो भिंडी है एकदम गर्मा गर्म क्रिस्प भिंडी, थोड़ा सा फैला लेता हूँ मैं। और इस भिंडी को क्या करना है, सबसे पहले तो जब ये गर्म हो उस समय इसके ऊपर चाट मसाला, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा नमक, जीरा भुना हुआ और पिसा हुआ और सूखी हुई लाल मिर्च, ये सब चीज़ें मिक्स कर लें ताकि जो भिंडी है उसमें बढ़िया सा टेस्ट आए। और इसके बाद जो दही है उसमें ये चीज़ें हमने डालनी है, नमक, काला नमक, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर और भुना हुआ जीरा पिसा हुआ। इन सब चीज़ों को मिक्स करें। जब रायता आप बनाएं उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप रायते के लिए जो दही लें अच्छी क्वालिटी की हो, उसके बाद छान लें। यहाँ तक तो आपने देख लिया। अब एक जो बहुत ज़रूरी चीज़ वो ये है कि जो दही है एकदम ठंडा होना चाहिए, तभी मज़ा आता है। और भिंडी गर्मा गर्म, दही ठंडी। खैर जब तक आप इसको मिक्स करेंगे तो थोड़ी देर में ये ठंडा हो जाता है। ध्यान सिर्फ आपको इतना रखना है कि जब आपने ये रायता सर्व करना हो उस समय आप दही में सब मसाले मिलाएं और उसके बाद ये जो भिंडी है इसको दही के अंदर डालें और इसे मिक्स कर लें। तो लीजिए, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। रायते को आप इस तरह से सर्व ना करें, आप मिक्स करने के बाद में जब रायता आप सर्व करने वाले हों उस समय बोल ले लें जिस बोल में आपने इसे सर्व करना है, और भिंडी का रायता, और उसके बाद सर्व करने से पहले ये जो बाकी बची हुई भिंडी है जो फ्राई की हुई है इसको ऊपर रखें, इससे गार्निश करें, इसे सारी ऊपर से ध्यान से डालें। और अब भिंडी का रायता तैयार। जब लोग इसे देखेंगे तो समझेंगे कि ये क्या है, लगती तो भिंडी है लेकिन ऐसे दही के ऊपर क्यों रखी है, समझ नहीं आएगा जब तक इसे खाएंगे नहीं। आपको भी अगर ऐसे दिखा दी जाए तो समझ नहीं आएगा, लेकिन आप बना के देखिए, सिंपल है भिंडी का रायता।
Bhindi raita. Bhindi raita बनाने के लिए हमें चाहिए भिंडी 15 से 20, दही 4 कप, चाट मसाला 1 छोटा चम्मच, काला नमक आधा छोटा चम्मच, भुना हुआ जीरा पाउडर 1.5 छोटे चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1.5 छोटे चम्मच, नमक स्वाद अनुसार। अन्य सामग्री तलने के लिए तेल।